नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। Bihar में राष्ट्रीय जनता दल में अध्यक्ष को लेकर चर्चा थी और अध्यक्ष का बदलाव भी हो चुका है, लेकिन उसके बाद अब जगदानंद सिंह की भी छुट्टी हो चुकी है। वहीं अगर बात करें तो जनता दल यूनाइटेड पिछले दो तीन वर्षों से, यानी जब से राष्ट्रीय अध्यक्ष के तौर पर ललन सिंह सामने आए हैं और जब से RCP सिंह मंत्रालय में शामिल हुए थे, तब से एक बात लगातार घूम रही है कि आखिर जदयू में सब कुछ ठीक है। तो जदयू में सब कुछ ठीक नहीं है, इस बात के कई बार प्रमाण, संदेश और सब कुछ तय हो चुके हैं, सब कुछ दिखाई भी दिया है। दूसरी तरफ अगर बात करें तो जदयू में एक बार फिर से उमेश कुशवाहा की छुट्टी होती हुई दिखाई दे रहा है। लग रहा है कि अब आने वाले दिनों में Bihar प्रदेश के जो अध्यक्ष हैं उमेश कुशवाहा, उनकी छुट्टी कर नए प्रदेश अध्यक्ष बनाए जाएंगे। कौन-कौन से वो लोग होंगे, क्या कुछ सामने निकल कर सामने आएगा, ये सारी चीज़ें देखनी होगी। लेकिन जनता दल यूनाइटेड में राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह के बनने के बाद लगातार प्रदेश कमेटी, राष्ट्रीय कमेटी में बदलाव देखने को मिला है। और इसी बीच खबर निकलकर सामने आ रही है कि जदयू के प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुशवाहा की छुट्टी की जा सकती है। आपको इस बात के बारे में जानकारी होनी चाहिए कि उमेश कुशवाहा RCP सिंह के काफ़ी वफादार थे। RCP सिंह के साथ लंबे समय तक वो जनता दल यूनाइटेड में रहे। RCP सिंह ने ही उन्हें प्रदेश अध्यक्ष बनाया। ये बात लगातार सामने आती रहती है। RCP सिंह ने खुद कहा कि वो मेरे पर क्या कार्रवाई करेंगे जिनको मैंने अध्यक्ष बनाया। अब चर्चा है कि ललन सिंह RCP सिंह के करीबियों को लगातार छांट रहे हैं, उनकी छंटनी हो रही है और कहीं ना कहीं इसी क्रम में अब नंबर उमेश कुशवाहा पर आया है। उमेश कुशवाहा को प्रदेश अध्यक्ष के पद से हटाया जा रहा है। खबर यह है कि नए प्रदेश अध्यक्ष का चुनाव होगा, जिसमें मुख्य रूप से प्रदेश अध्यक्ष की रेस में बात की जाए तो अशोक चौधरी, आगे बात की जाए तो संजय झा सहित प्रेम कुमार, माफ़ कीजिएगा श्रवण कुमार और कई ऐसे लोग हैं जिनका नाम सामने आ रहा है और जो जनता दल यूनाइटेड में कहीं ना कहीं इस बात को लेकर लगातार चर्चा में रहे हैं कि आखिर ललन सिंह के बाद दूसरे नंबर की कुर्सी पर कौन बैठेगा। तो इस कुर्सी पर अब ललन सिंह ने तय कर लिया है कि कौन बैठेगा। हालांकि इस बार ये तय बताया जा रहा है कि नीतीश कुमार हमेशा की तरह चौंकाने वाले फैसला लेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर इन तीन नामों पर चर्चा चल रही है। हो सकता है नीतीश कुमार एक बार फिर से आने वाले दिन के लिए, यानी आने वाले कुछ वर्षों के लिए अंतरिम प्रदेश अध्यक्ष बनाएं, या ये भी हो सकता है कि प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर अशोक चौधरी, संजय झा जैसे जिन नेताओं का नाम चल रहा है उन्हीं में से किसी एक को बनाएं या संगठन के किसी व्यक्ति को बनाएं। लेकिन चर्चा तेज है और इसी बीच खबर है कि उमेश कुशवाहा की छुट्टी तय है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one.